नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel DNS day night study में। दोस्तों आज हम हरिश्चंद्र महाविद्यालय के बीकॉम एंट्रेंस एग्जामिनेशन के सिलेबस के बारे में बात करेंगे। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको फॉर्म भरने से लेकर के एडमिशन लेने तक की प्रक्रिया के बारे में बताऊंगा। दोस्तों इस वीडियो में मैं मेनली आपके लिए सिलेबस, सिलेबस के बारे में बात करूंगा, Syllabus & Pattern के बारे में, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं जो पहला मेरा टॉपिक है Syllabus & Pattern। सेकंड है number of questions in entrance examination, यानी कि दोस्तों हरिश्चंद्र महाविद्यालय के बीकॉम एंट्रेंस एग्जामिनेशन में कितने क्वेश्चंस आते हैं इसके बारे में हम बात करेंगे। और दोस्तों जो हमारा थर्ड है टॉपिक कि Cut-off Marks या पासिंग मार्क्स। दोस्तों Cut-off Marks को लेकर के आपके मन में बहुत सारे सवाल होते हैं। तो दोस्तों इस Cut-off Marks को मैं चार से पाँच सालों के बेसिस पे बताऊंगा, यानी कि जो चार से पाँच सालों में हरिश्चंद्र महाविद्यालय का बीकॉम के लिए कटअप किया जा रहा है उसको हम देखते हुए आपको इसमें बताएंगे। और दोस्तों जो नेक्स्ट है टॉपिक हमारा कि number of seat in BCom faculty, यानी कि दोस्तों हरिश्चंद्र महाविद्यालय में बीकॉम के लिए कितनी सीट्स अवेलेबल हैं आपके लिए, इसके बारे में हम बात करेंगे। और दोस्तों जो लास्ट टॉपिक है हमारा कि admission fee and counselling document, यानी कि दोस्तों आपके मन में कहीं ना कहीं एक सवाल जरूर रहता है कि मान लीजिए मैं इस एंट्रेंस एग्जामिनेशन को क्रैक कर लूँगा तो मुझे यहाँ पे फ़ी कितना देना पड़ेगा यहाँ पे एडमिशन लेने के लिए। और दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका Counselling Documents, क्योंकि दोस्तों Counselling Documents को भी लेकर बहुत सारे आपके मन में डाउट्स होते हैं। अगर आप मान लीजिए कुछ डॉक्यूमेंट्स भूल जाते हैं तो आपको एडमिशन में थोड़ी सी प्रॉब्लम ज़रूर होती है। तो दोस्तों जो मैंने ये आपको ये पांच टॉपिक्स बताए हैं, इन पांचों टॉपिक्स को दोस्तों मैं वन बाई वन करके बहुत ही डिटेल तरीके से आपको बताऊंगा। दोस्तों जो मेरा पहला टॉपिक था Syllabus & Pattern। दोस्तों मैं आपको पैटर्न, अगर मैं कहूँ कि पैटर्न क्या आता है, यानी कि दोस्तों अगर ये पैटर्न की बात करूँ तो इलेवेंथ, इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ का आपको पैटर्न पढ़ना है यहाँ पे, ठीक है। यानी कि आपको ग्यारहवीं और बारहवीं में आपने जो भी पढ़ा है, वाणिज्य से आपने जो भी लिया था वहाँ पे आपको पढ़ना है। लेकिन दोस्तों अब हम सिलेबस की बात करेंगे कि किस किस टॉपिक से क्वेश्चंस आते हैं, क्या क्या सिलेबस होता है हरिश्चंद्र महाविद्यालय के बीकॉम एंट्रेंस एग्जामिनेशन का। दोस्तों इसमें मेनली है आपका बिजनेस अकाउंट से क्वेश्चंस आते हैं, बिजनेस अकाउंट, बिजनेस इकोनॉमी से क्वेश्चंस आते हैं और बिजनेस मैथमेटिक्स से क्वेश्चंस आते हैं और बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन से क्वेश्चंस आते हैं आपके, और मनी एंड बैंकिंग। और दोस्तों जो लास्ट है कि करंट अफेयर्स एंड जीके और जीएस। दोस्तों करंट अफेयर और जीके और जीएस में दोस्तों आपको करना ये होता है कि देखिए इसमें से आपके नियर अबाउट दस क्वेश्चन आते हैं करंट अफेयर, जीके और जीएस को लेकर के। दोस्तों करंट अफेयर में आपके दो चार पाँच महीने के पहले का जो करंट होगा वही पूछता है। और जीके जीएस में दोस्तों कुछ नॉर्मल से बहुत ही सिंपल सी चीज़ें पूछी, पूछी जाती है, जैसे मेंटल एबिलिटी का कुछ पूछा जाता है।
और दोस्तों अगर मैं बात करूँ जीएस की, यानी कि जो आपका जनरल साइंस होता है, जैसे कुछ फिजिक्स का हुआ हो गया, बायोलॉजी का हो गया, तो वहाँ से कुछ क्वेश्चन आपके बहुत कम क्वेश्चन पूछे जाते हैं, नियर अबाउट आपके टेन क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। और दोस्तों मैं अगर बात करूँ कि आपके जो बिजनेस अकाउंट है, बिजनेस इकोनॉमी है, बिजनेस मैथमेटिक्स है और बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है, मनी एंड बैंकिंग है, दोस्तों इन सबसे आपके नियर अबाउट मैंने देखा है, मेरे पास अभी इसका क्वेश्चन पेपर भी आ चुका है। अगर दोस्तों आपकी रिक्वायरमेंट है, अगर आप चाहते हैं कि मैं इसका क्वेश्चन पेपर कराऊं तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करिए और इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करिए। दोस्तों अगर ज़्यादा लाइक्स आते हैं, ज़्यादा कमेंट्स आते हैं, तो मेरे पास पेपर आ चुका है हरिश्चंद्र महाविद्यालय बीकॉम का, मैं आपके लिए ये क्वेश्चन पेपर ज़रूर कराऊंगा। दोस्तों अगर मैं बात करूं कि इन सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस किससे आते हैं, तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपके बिजनेस मैथमेटिक्स से आपके पंद्रह क्वेश्चन नियर अबाउट पूछे जाते हैं और बिजनेस इकोनॉमी से आपके नियर अबाउट टेन क्वेश्चन पूछे जाते हैं और दोस्तों बिजनेस अकाउंट से आपके नियर अबाउट पंद्रह क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। अगर दोस्तों अगर हम बात करें बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन की, तो दोस्तों इससे भी आपके पंद्रह क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं और दोस्तों नियर अबाउट पंद्रह से बीस क्वेश्चन आपके मनी एंड बैंकिंग से पूछ लिए जाते हैं। दोस्तों मनी एंड बैंकिंग यहाँ पे इंपॉर्टेंट होता है। दोस्तों यहाँ पे मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, अभी मैं इसका जो क्वेश्चन पेपर जब मैं देख रहा था उसमें से दोस्तों कंप्यूटर के आपके एक या दो क्वेश्चन पूछे गए थे, तो आपको कंप्यूटर पे थोड़ा सा ध्यान देना है। बहुत ही जनरल चीज़ें थी, जैसे कंप्यूटर का जनक कौन था, कंप्यूटर का मतलब कि बहुत ही सिंपल सी चीज़ें थी, एक दो क्वेश्चन था, तो आपको थोड़ा सा कंप्यूटर भी पढ़ लेना है। यानी सो Dear Students, अब हम बात करेंगे number of question in BCom entrance examination in Harishchandra Mahavidyalaya. यानी कि दोस्तों हरिश्चंद्र महाविद्यालय में मैं आपको बताना चाहूँगा कि बीकॉम के एंट्रेंस एग्जामिनेशन में आपके हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यानी कि सौ सवाल होते हैं और उसको करने के लिए दोस्तों आपके पास दो घंटे का टाइम होता है। और दोस्तों मेन इसमें इंपॉर्टेंट बात ये है, यानी कि आपके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों ये है, और एक, एक मान लीजिए तो आपके लिए खुशखबरी है कि आ, यहाँ पे दोस्तों आपका नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है, यानी कि नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है, आप सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। वहीं दोस्तों अगर मैं नेक्स्ट बात करूं कि कितने क्वेश्चन का कितने अंक होता है, यानी कि दोस्तों अगर आप यहाँ पे एक अंक सही करते हैं, यानी कि अगर आप दोस्तों एक क्वेश्चन सही करते हैं तो आपको एक नंबर यानी कि एक मार्क्स मिल जाता है, यानी कि एक क्वेश्चन अगर आप सही करते हैं तो आपको एक नंबर मिलता है। और दोस्तों अगर आप गलत क्वेश्चन करते हैं तो आपको वहाँ पे कोई मार्क्स नहीं मिलता है और ना ही कोई मार्क्स आपका काटा जाता है, यानी कि आपको माइनस मार्किंग की यहाँ पे कोई टेंशन नहीं लेनी है। दोस्तों नेक्स्ट है हमारा टॉपिक कि Cut-off Marks या पासिंग मार्क्स। दोस्तों Cut-off Marks को लेकर के बहुत सारे आपके मन में डाउट्स होते हैं कि आखिर मुझे कितना कटअप क्रॉस करना होगा, मुझे टारगेट कितना करना होगा। तो दोस्तों मैं जो ये बता रहा हूँ आपको कटअप, ये तीन से चार सालों का जो है एंट्रेंस का कटअप यहाँ पे रहा है बीकॉम के लिए हरिश्चंद्र कॉलेज में। दोस्तों अगर आप जनरल और ओबीसी के कैंडिडेट हैं तो आपका पचहत्तर मैक्सिमम और मिनिमम आपका सिक्सटी फाइव तक कटअप जाता है। वहीं दोस्तों अगर हम S C S T candidates की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे पचपन से साठ के बीच में ही रहता है, कभी कभी पचास पे भी एडमिशन यहाँ पे हो जाते हैं। दोस्तों बहुत ज़्यादा अभी घबराने की ज़रूरत नहीं है।
लेकिन दोस्तों अगर आप हमसे पूछे कि सर मुझे टारगेट कितना करना है, एक मतलब पासिंग मार्क बताइए, मतलब एक आप सिक्योर मार्क्स बताइए, तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि सिक्योर मार्क्स पासिंग मार्क आपका 65 है, यानी कि आपको नियर अबाउट 60 प्लस ही टारगेट करना है, 60, 65, 70 रहेगा तो आपको यहाँ पे एडमिशन मिल जाएगा। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग होती है, सेकंड राउंड की काउंसलिंग होती है और थर्ड राउंड की काउंसलिंग होती है, जो कि दोस्तों बीकॉम में आपकी सीट भी काफ़ी ठीक ठाक यहाँ पे है। ठीक है, अब दोस्तों हम नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं। सो गाइस हमारा जो अगला टॉपिक है कि number of seat in BCom faculty. दोस्तों इस टॉपिक को मैं बताने से पहले आपको यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहूँगा कि दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि दोस्तों जैसे ही हरिश्चंद्र महाविद्यालय का एंट्रेंस एग्जाम का डेट आएगा, आंसर की मान लीजिए आएगा, आपका एडमिट कार्ड आएगा, यानी कि दोस्तों एंट्रेंस एग्जामिनेशन से संबंधित कोई भी जानकारी आएगी तो हम तुरंत ही आपको इस चैनल के माध्यम से बता देंगे वीडियो के द्वारा। दोस्तों अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर चाहिए और आपको प्रैक्टिस सेट लेना है तो दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में एक नंबर मिलेगा जो कि हमारी Team DNS का है। आप दोस्तों उस पर व्हाट्सअप करिएगा, कॉल मत करिएगा। आप उस पर व्हाट्सअप करके अपना नाम, कॉलेज नाम, अपना कोर्स नाम लिख करके जैसे दोस्तों आप सबमिट कर देंगे उस नंबर पे, तो आपको वहाँ से रिप्लाई मिलेगा। आपको यहाँ पे question paper, previous year question paper, सारी चीज़ दोस्तों आपको प्रोवाइड करा दी जाएंगी। दोस्तों अगर हम बात करें कि number of seat in BCom faculty, यानी कि दोस्तों हरिश्चंद्र महाविद्यालय में बीकॉम फैकल्टी में कितने सीट्स हैं आपके लिए, तो दोस्तों अभी जो सीट है अभी थोड़ा सा बढ़ाई गई है, तो बढ़ करके आपका 480 यहाँ पे हो चुका है, यानी कि 480 सीट यहाँ पे हरिश्चंद्र महाविद्यालय में हो चुका है बीकॉम फैकल्टी के लिए। दोस्तों अगर हम बात करें admission fee and counselling documents, दोस्तों Admission fee को भी लेकर आपके मन में बहुत सारे सवाल होते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पे जैसे आप बिजनेस अकाउंट में मतलब कुछ जैसे कोर्सेज लेते हैं तो दोस्तों कोर्सेज के हिसाब से ही होता है, लेकिन एक चीज़ यहाँ पे कंफर्म है कि आपका जो फ़ी लगेगा नियर अबाउट छः से सात आठ हज़ार के बीच, यानी कि मान लीजिए पैंसठ सौ, सात हज़ार, साढ़े सात हज़ार, यानी कि एक मतलब दोस्तों अगर मोटा मोटा कहें कहें मतलब कि एक नियर अबाउट, मतलब एक आप कहते हैं ना कि अनुमानता कितना होता है, तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अनुमानता आपका छः से आठ हज़ार के बीच में फ़ी लगता है। क्योंकि दोस्तों मेरे अभी मेरा यहाँ पर एक दोस्त है, उसने एडमिशन वहाँ पर कराया था, उसका बहत्तर सौ रुपये फ़ीस लगा था। तो दोस्तों वो कुछ डिपेंड करता है आपके कोर्स के ऊपर, आप क्या क्या लेते हैं, ठीक है, तो आपका फ़ी इतना ही लगता है, ज़्यादा आपका फ़ी लगता नहीं है। और दोस्तों आपका फ़ी आपके काउंसलिंग के दिन ही फ़ी आपको जमा करनी पड़ती है। दोस्तों अगर हम बात करें नेक्स्ट टॉपिक, यानी कि जो Counselling Document है, यानी कि दोस्तों Counselling डॉक्यूमेंट्स में आपको क्या लेके जाना है, तो पहले दोस्तों आपको टेंथ एंड ट्वेल्थ का मार्कशीट लेके जाना है, जो भी दो की दोस्तों एक जीरोक्स कॉपी एक ओरिजिनल कॉपी भी आपको ले जानी होती है। दोस्तों अगर हम बात करें नेक्स्ट जो है आपका Counselling डॉक्यूमेंट्स है, यानी कि दोस्तों उस पर आपको आधार कार्ड और पान से सात फ़ोटोज़ भी आपको वहाँ पे ले जाने पड़ते हैं। क्योंकि दोस्तों देखिए, आधार कार्ड बहुत इंपॉर्टेंट होता है, आपको पता भी है। दोस्तों आपको आधार कार्ड का एक जीरोक्स कॉपी ले जाना है और आपको एक वो जो आपका प्रिंट आउट निकलता है मतलब कि उसको ले जाना है। और दोस्तों पाँच से सात फ़ोटोज़ आपके लगते हैं जिस दिन आप काउंसलिंग कराते हैं, तो एडमिशन के दिन आपके पाँच से सात फ़ोटोज़ लगते हैं, अलग अलग फॉर्म चिपकाने पड़ते हैं, तो आपको वहाँ पर लेके ज़रूर जाना चाहिए। दोस्तों अगर हम नेक्स्ट टॉपिक मतलब नेक्स्ट जो हमारा डॉक्यूमेंट्स है दोस्तों, टीसी यानी कि ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट दोस्तों आपको लेके जाना है आपका ट्वेल्थ का। ट्वेल्थ का आपको टीसी यानी कि ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट लेके जाना है। क्योंकि दोस्तों मेरा एक दोस्त था जिसने एडमिशन कराया था, उस वो पहले दिन काउंसलिंग में अपना टीसी नहीं ले गया था, टीसी भूल गया था, इसलिए उसका एडमिशन दो तीन दिन बाद हुआ, बहुत ही उसे प्रॉब्लम हुई। तो आप टीसी जरूर लेके जाइएगा, वो भी टीसी आपको ओरिजिनल लेके जानी है जहाँ से भी आपने ट्वेल्थ पास आउट किया है। दोस्तों अगर हम बात करें जो कि नेक्स्ट और लास्ट है कि दोस्तों आपका इनकम, आपकी इनकम क्या है उसका आपका सर्टिफिकेट, कास्ट का सर्टिफिकेट और रेसिडेंट का सर्टिफिकेट दोस्तों आपका Counselling Documents में लगता है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए और आप इस चैनल पर हैं तो सब्सक्राइब करिए, ताकि दोस्तों मैं आपके लिए जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर है आपके लिए मैं जल्द से जल्द ला सकूँ।